नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं। कल बिहार बोर्ड ने 19 दिनों के भीतर इंटरमीडिएट का रिजल्ट जारी कर दिया, जो कि देश भर में एक रिकॉर्ड है। विगत तीन वर्षों से लगातार बिहार बोर्ड एक तरीके से रिकॉर्ड स्तर पर ही अपने रिजल्ट को जारी कर रहा है, जिसको देखते हुए उन्होंने कल अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी यह साफ कह दिया था कि बिहार बोर्ड अब सबसे अव्वल नंबर पर आता है रिजल्ट जारी करने में। मगर आपको बता दें कि जिन भी छात्रों ने इंटरमीडिएट में टॉप स्थान प्राप्त किया है, उनके लिए अब एक बड़ी खबर सामने आई है। बड़ी खबर यह है कि बिहार सरकार अब उन्हें एक एक लाख रुपए देने वाली है, तो साथ ही साथ उन्हें Laptop के साथ उन्हें अब ई किंडर बुक भी दिया जाएगा ताकि वो आगे अच्छे से पढ़ाई कर सके। मगर आपको बता दें कि बिहार के गोपालगंज और नवादा जैसे छोटे जिले इस बार टॉपरों के नाम पर दबदबा हासिल कर पाए हैं, क्योंकि लगातार ये खबरें सामने आती रही थी कि बिहार बोर्ड में जितनी भी तरह की परीक्षा प्रणाली है उस पर सवाल खड़े किए जाते थे। देश भर में बिहार बोर्ड का जो नाम है वह धूमिल होता हुआ नजर आ रहा था, मगर बीते तीन वर्षों से लगातार बिहार बोर्ड ने अपनी छवि को सुधारने में कामयाबी हासिल की है और एक बार फिर से 19 दिनों के भीतर रिजल्ट देकर बिहार बोर्ड ने देश भर में अव्वल स्थान प्राप्त किया है। मगर बिहार सरकार भी अब टॉपरों के मद्देनजर अब उनकी जो राशि है उसे बढ़ाते हुए नजर आ रही है। अब टॉपरों को एक लाख रुपए के साथ साथ Laptop और ई किंडर बुक दिया जा रहा है ताकि वो आगे अच्छी पढ़ाई कर सके। देखिए हमारी ये रिपोर्ट कि किन किन टॉपरों को एक लाख रुपए मिलने वाले हैं और साथ ही साथ Laptop भी उन्हें बिहार सरकार की ओर से दिया जाने वाला है। इंटर के तीनों संकायों के टॉपरों को एक एक लाख रुपए का इनाम मिलेगा। इसके अलावा एक Laptop व एक किंडर ई बुक रीडर दिया जाने वाला है। मेधा सूची में दूसरी स्थान पर प्राप्त करने वाले परीक्षार्थी को पचहत्तर हजार रुपए, एक Laptop एवं किंडर ई बुक रीडर व तीसरे स्थान प्राप्त करने वाले परीक्षार्थियों को पचास हजार रुपए के अलावा एक Laptop और किंडर ई बुक रीडर दिया जाएगा। बोर्ड अध्यक्ष anand kishore ने बताया कि इंटर वार्षिक परीक्षा के तीनों संकायों में चौथा और पांचवा स्थान प्राप्त करने वाले परीक्षार्थी को पंद्रह हजार रुपए और एक एक Laptop दिया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा है कि हर साल मेधा सूची में शामिल छात्रों को इनाम दिया जाता है। तो आपको बता दें कि कल ही इंटरमीडिएट 2022 के वार्षिक परीक्षा फल की जो रिजल्ट है उसे जारी किया गया था। रिजल्ट को जारी करने के दौरान खुद शिक्षा मंत्री विजय चौधरी के साथ साथ बोर्ड के अध्यक्ष anand kishore भी वहां मौजूद थे। और आपको बता दें कि इस बार सरकार ने कुछ फेरबदल किया है। तो साफ हो गया है कि बोर्ड के अध्यक्ष anand kishore ने यह भी घोषणा कर दी है कि चौथा स्थान प्राप्त करने वाले छात्र छात्राओं को पंद्रह पंद्रह हजार दिए जाएंगे, तो वही पांचवें स्थान के छात्रों को भी पंद्रह हजार रुपये और Laptop दिया जाएगा। साफ हो गया है कि बच्चों के भविष्य को उज्जवल करने के लिए बिहार सरकार खासा तरक्की करने के मूड में है। वह लगातार यह उम्मीद जता रही है कि Laptop और किंडर ई बुक रीडर देकर बच्चों के भविष्य को और संवारा जा सकता है। आपको ये भी बता देते हैं कि इस बार उन्नीस दिनों के रिकॉर्ड दिनों के अंतराल पर ही यह रिजल्ट सामने आया है। और देखने वाली बात यह साफ है कि बिहार बोर्ड विगत तीन वर्षों से लगातार सबसे तेज रिजल्ट जारी कर रहा है देश भर में। अगर यह भी बता दें कि कल विजय चौधरी ने इस बात की घोषणा की थी कि बिहार बोर्ड जिस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल अपने रिजल्ट की प्रणाली को बेहतर करने में लग रहा है वह भी बिहार में ही बनाया गया है। तो साफ हो गया है कि बिहार बोर्ड अब अपनी जो छवि है उसे और साफ करने की तरफ अग्रसर है। और साफ यह भी है कि बिहार के तमाम छोटे जिले इस बार अपना दबदबा कायम करने में आगे रहे हैं। गोपालगंज और नवादा से सबसे ज़्यादा टॉपरों के जो नाम है वह सामने आए हैं। और साथ ही साथ यह भी है कि इस बार जो छात्राएं हैं वह भले ही आगे हैं, मगर टॉपर्स में छात्रों का दबदबा इस बार कायम रहा है। तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।